दंडाउत बंदन अनकवार सर्वकला समरत दोलन ते रखो प्रभू नानक दे कर हत आठ पहर निक्ट कर जाने प्रभ का किया मीठा मन एक नाम संतन आदार हुए रह सब की पागशार वर्तन जाकै केवल नाम आठ पहर अनद रूप मंगल बिसराम सूर बीर बचन के बली कौला बपरी संती शली ग्रीब नवाज पत पावन पगत वशल किरपा देख जाने सर्वकला समरत जाहर जहूर हाजर हजूर दसां सद्गुरां दी आत्मिक जोत शब्द सरूप सद्गुरु तन्गुरु गरंत साहब जी दी परम पुटर हजूरी अंदर सुभाइमान गुरु की साजी नवाजी परम सन्मान योगसाद संकत जी ओ गुरु कलगी तरद समेश मेता महराज वल्लों बख्षी हुई फदे परवान करो वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फदे आजदा ए दिवान गुर्पर वासी बाबा रतन सिंग जी उन्ना दे पुत्र पोत्रे पड़ पोत्रे आद के समू परवारां वल्लों और संदू परवार वल्लों ए मिल जोड के करवाया जा रहा है श्री अखांडपाड साहब दे पोग पय हान उपरं तरागी जथे ने हजूर दी पावन बाणी शब्द कीरतन आप जी नू सर्वन कराय हान साहब जादा बाबा आजीत सिंग जी गुरू कलगी तर पादशा जी दे वड़े फरजन्द वड़े साहब जादा जी जो होई हान संत ग्यानी गुर्बचन सिंग खाल सापिंडरावाड़यां दावी जनम देहाडा बारां फरवरीनु सी और इससे तरह संत जर्रैल सिंग खाल साजी जिनादा जनम देन ता दो जून उनिस सो संतारी दा पर फटएगड़ साब दी तरती ते सरदार सिमरंजी सिंग मान जी बारां फरवरीनु मनाया जाना रम किता गया सी इस करके उना मह पुरशादे जीवन सबंदी भी अजदा दिवान है गुरू के प्यारे ओ ऐसी जो अरदास कर दे हां उस अरदास वेच पंच प्यारे सहबान तों बाद चार सहब जादे आदा जेकर किता जनदा है स्वाल ख श्री गुरू नानक दे महराज जी दे दो सहब जादे होए ने श्री गुरू अंगद देव जी दे सहब जादे होए ने गुरू अमरदास जी दे इतियादक पर एच चार सहब जादे आदा जेकर अरदास वेच पंथ ने क्यों एच शामल कीता है यदा कार ने के उना दी स हादता हुई हन और ओ महान सपूत हो गुजरे हन क्योंकि एक विदवान ने बचन लिखिया है कि संसार विच जो महान व्यक्ति हुंदने वड़ियाए जंदने कुछ ता अपने वड़े वड़े पुर्खियां दी महान कमाई जहां जो ना परपकार जहां सूर्म गती पले करम कीते हुना करके वी संताना दा अगे सनमान हुन दा संसार विच जो में किसे महान शहीद दा कुछ पुत्राव दा वी सतकार हुन दा और दूसरी किसम दे वड़े जानवाले लोग अपनी करनी करके महान हुन दे उनना दे वड़े वड़े पामे महान ना उन पर अपनी महान करनी करके उना दा सनमान होंदा संसार वेच ते तीसरी किसम दे ओ व्यक्ति होंदे ना उना दे वड़े वड़े रे महान ना आप महान ते उना दी संतान दी महान ता करके माता पिता आदक दा सनमान होंदा है जिने क्या गया तिन तन जिन दी माओ आए सफल से आए सफल ओ पर उनह दी मा भी तन कया गया तन पता जन जाया सुपरकार तन जन नी जन जाया तन पता प्रदाँबान सथ गुर सेव सुखपाया विच्छ हो गया गमान आद कया जंगा पर गुरु कलगी तर पादशाजी ऐसे महान मर्दा गंबडे साड़े गुरू साहब होए ने उन्हादे पिता जी दादा जी पडदादा जी नगर दादा सब महान आप भी महान ते उन्हादी संतान ने भी उन्हादा दमाला बहुत उच्छा कीता है उन्हादे चारे सपुत्र चारे साहब जादे कुर्बानी करके गए ह इसकर के गुरू कलगी तर हमुखा रगा महान हूर्स संसार थे कुई नी होया पहर हो विचार गुरू कलगी तर्पाद्शा जी दे तेन वेया होए ने व्या होनदा कार्ण आम संसारियां वारा नंदां नहिए क्योंके गुरू के शर्डालू प्रेमी सेवक आप रिष्टे लेके अंदे रहने के साड़ी पुत्री परवान करो जी ता माता जी दी आगया न सार गुरू कलगी तर पादशा ने माता सुन्दर का और जी नाड व्या किता है फिर माता अजीद का और जी दे पेता जी पहुंचे साना नंदपर साव लहारतों चलके उनना नाड व्या किता है जदों चवां सहब जादे आंदा जनम हो चुका सी उदों रोहतास जो जी कल पाकिस्तान वेचा है उथों चलके माता सहब देवां दे माता पिता हूर संगिता समेध अनदपर साव पहुंचे संते बेंती किती के साड़ी पुत्री परवान करो ता सदुगरां बजन किता सी के यह नहीं हो सकदा क्योंके चार सहब जादेयाने साड़े करोणा सी ओ आच उके ने असी उन ब्रह्म चरजनू तार्न किता हुया इस करके नहीं हो सकता है पर माता जिनों बेंटी किती माता गुज्री जिनों तां सद्गुरां देताईं क्या गया फिर हजूर ने क्या के एक कवारा डोला रखांगे फिर जे इंज रहना चौन देने एश इशाईब देवां जी तरह सकते और अनंदकार जो होया सी पर सद्गुरु महराय ने इन उक्वारा डोले दे ता उरते प्रवान कीता है पे बाद विच खालसा पंथ दी सरजना तो बाद माता जी ने सपुतर दी जाचना कीती सी ता गुरु कलगी तर पादशा ने खालसा पंथ माता सहब का और दी चोड़ी चिपाया अमर सन चार वेले जदो सचे पादशा ये अमर दा बाटा त्यार कर रहे सी उपता से माता जीत का और जी ने पाए सन पर खालसा पंथ माता सहब का और दी चोड़ी चिपाया गया रहो विचार सहब जादा अजीत सिंग जी जदों पंगाणी दा जुद हजूर ने फत्य कीता है ता ओस समय जुद जीत जदों आये सचे पादशा के पही किरपा तेरी किरपा काल केरी पही जीत मेरी रिनंग जीत आये जयंग गीत गाये सो क्योंके समय मेरे कुल संखेप है ते इस करके शेती शेती जरा बेंती करनी चाऊना उस वड़े फिर हजूर ने सहब जादा जी दे परगटों दी ख़वर ते अजीत सिंग नाम फरमाया ते अजीत सिंग नाम रखे आगया अनदपुर साब आके नदी परवरिश होई क्य क्योंके जुद जीत आये जब है तिके न तिनपुर पाम कहलूर में बंद यो आन अनदपुर गाम बचितर नाटक वेच गुरु कलगी तरजी लिख देने है पहला इत्हों अनदपुर साब तो है कैसी पॉंड़ा साब राज दी बेंती परवान करके उठे जुद लड़न तिर दबारा एक ओगवास दा नगर बणया श्री नंदपुर साब इत्हे न दी तलेइम दा इंतजाम होया पाई उदे संग जी पाई आलम संग आधक साब जादा जीनू विद्या सखांदे रहे पड़ांदे रहे और शष्ट्र विद्या सुक उड़सवारी नेजा बाज तेई माग 1687 सन इसवी ते 1700 तरताली देवेच बिक्रमीच इनदा जनम होया है पाउटा साब ते शोटी जी उमर देवेची हजूर कलगी तर दी आगया नाल पाई उदे संग दे नाल सौ सिंग अधा जथा लेगे गे सन अनाधपुर साब दे नजदी की नो नाधा एक पें सखाऋद वाएस दे गे संत जित प्राप्त करके सबस्क्राच के वावस परते इसे तरह इना पाई उदे संग दे नाल नेरा मोग घड़दा इडा किला उधे जंग लड़ेया है यह फिर इसे तरह तारा घड़ इडा किला है इधे वी बड़े नाम भी आसी गुरमग प्या आप जी ने लड़ेया अनंदपुर साथ ये जंगा वेच भी हिस्सा लेया और जीडी आखरी जंग होई अनंदपुर साथ सतारां सो चार वेच उदे वेच भी आप जी लड़े रहे ने फिर गुरु कलगी तरपादशा नो बार बार बेंतियां करनतों राजयां ते मुस्लम आना वलों समा संगना खांतों फिर भी सद्गुरु जी मंदे नहीं सन पर फिर सिंगा दी हालत बहुत कमजोर होगी सी खाना पीना कुशनी सी मिलदा रतन सिंग पंगुजी लेख देने चार सिंग पाणी को जावा हैं दोए जूज यां दोए पाणी पर लियावा हैं दो जूज के शीद हो जन दे सी दोए वापस पर दे सन अंदर पाणी भी नहीं सी खान पीन नो कुश नहीं सी ऐसे हलातां वेच सिंगा ने फिर माताजी नों बेंती कीती के गुरु साब ता मंदे नहीं तुसी कहो तो अड़ा बचन मन लेन गे अनंद पर सब शड़ देना चा क्योंके नीती एक अलकें दिया है कि जदों आपने साथी बहुत होर पासे हो जान ते असी दुझे पासे ना जाईए उनना दे नाड़ चलिये नुकसानों वेजा नभा होए इस गल्दी परवा नहीं अपने साथियां दा साथ नहीं शड़ना चाही दा इननने साड़ा बह होड़े बे अमान लोकने नहीं था कोई अमान नहीं इना ते ज़कीन नहीं करना चाहिए आ उह कोजी उनना ने कीता मगर आक्पे हमला दो पिर साथswु जादा अजीद सिंग जी केरेच करगे सान। तां सद्गुरु कलगी तर पादशा तो आगया ले के पाई उदे संग जी गये सान जो पाई बचितर संग दे पराता सान उन्हाने सब जाधा जिनू केरे चों कड़े आते आप शहाधत प्रावत कीती सी फिर साथ जाधा जिनू हूरना संगा दे केरे विच लिया के गुरु कलगी तर जी नाल सरसा दे कंडे मलाया गया सी एथों सद्गुरु महरास चे पादशा जी सरसा नू पार करके लंगे हन साथ सो जे क्रीब सिंग ए सरसा नदी विच विरुड के शिहीद हो जे सन और चाली जे क्रीब ए सिंग गुरु कलगी तर पादशा दे नाल गे गये सी और फिर दो में मातामा माता सुंदर का और ते साहब का और जी इननू पाई जवार संग जी दिल्ली दे रेन वाले सन ते नाल पाई मनी संग जी उनना दे नाल दिल्ली नुर वन्ना कीता सी एक दन इस अलाके वे चीरो पर दे लाकेज रहा के पाईवार सिंग रिष्टे जारे सी ओ अस्थान अजय तक लबा नहीं जिते माता जी एक दो दन रहा नहीं मतावा उदू बाद दिली पहुंचे सन तेदर सद्गरु महराज जी दे शोटे साब जा दे ते माता गुजर कोर जी पाई तूमा ते दरबारी पहला कुमे माश की दे जड़िस चुगी सी उथे रहने फिर तूमा ते दरबारी ना दे दो गुरु कर दे मसंद सी उ लेगे गेने आप उथे माताजी नों ते सहब जादे नों बिले हैं उस चुगी दे वेच उथे लशमी ना दी एक ब्रह्मनी माई ले आगे दुद पानी आद के शिकाउं दी रही है तो मसंदा दे बेंती करन ते माताजी सहब जादे समेथ रवाना हो गया सी उस तों अगे गंगू ब् शहादत दी जड़ी कथा है ओ मैं सुनके प्रेमिया तो जड़े शर्दालूसन उनना तो सुनके अगे लिखिया है उथों तक मैं नाड रहा है चमकावर सादे बार बार वार ओ चुगी सी ते उथे मडाप मेरा होया रहो विचार पिद्र गुरु कलगी तर पादशा जी ज उथे शड़ गे सी ते सद्गुरु कलगी तर पादशा फर अगे नुरवाना हुए रस्ते दे वेच एक विंग गोत दा जुगराज ना दा जाट मिलिया सी गुरु कलगी तर पादशा नू ताहजूर ने किया सी जो कुछ तुम वेखिया पचा लईं अफरेमा ने उना च आती दे उस खानदान दे लोक संतकरतार सिंखाल साजी ने आप पदा की तासी अजे ता काफर के मर्द जूर ने कैसी आफर गया इस करके फरेमा होगे बहुत उन्दियना दी ताह सद्गुरु जी फिर चमकावर सब जागे ठहरे सान दास्तान ताह आप जी सारे नू पदा बहुत लंबीरी है पर मैं संखेब च बेंती कर रहे हैं बहुत विद्वाना ने पाव पूर्त बचन लिखे ने कोच मकावर दी गड़ी वेड़ सद्गुरु जी शामा नू पहुंचे सन ताह उस वेड़े सद्गुरु जी ने शामा दे समे रह रासाव दे पाठतों एक तक्रीर कीती सी पाशन देता सिंगा नू पदेश देता सी के खालसा जी चार चफिरे टिडी दल मुडा रहा है समंदर ठाठा मार दा फाउज दा मौत यकीनी है पर एक दस देना दुनिया दे लोकानू के तरमनाल जी उठे बंदया नू मौत मार ने सकती जिड़ा आम व्यक्तिया इना मुलखया दौले कठावे नी फाउज दे उधे उँँ पराण निकल जन दे पर ऐसे समेच उना चारी सिंगा दे अंदर ऐसा बल सद्गरू जे परिया सी कि उना ने मौत मौत नू मखोला की तियां के तरमदे पाखते तुसा जूज के शहातां पराब्त कर नहीं ते इस वास्ते दास देना है के तरमिनल जी उठे बंदे आवज किनी के सूर मगती हुन दी है और गुरू के प्यारे ओ फिर रात नू तंबू दे विच बिश्राम कीता है गुरू कल गी तर पाधशा ने ते आठाठ सिंगा ने बाईयां दे खलो के पैरा देता वार गुरू जी टारी ते बैठ गे सी पाईवीर सिंग लेखते ने इस तरा गर्दन तक कंद सी उपरों हजूर दा चेरा जड़ा सियो दिखदा सी ते हजूर दी कलगी चमका मार दी दुश्मनाओं देस दी सी उत्थे तीरां दे पथे सी उनना दे टेर लो आते सी तीरां दे चलों दे सन सूर में जबाहू बाल पर दे सन जदों दपैर तक कोई नी सी आया नेड़े ता ओदों फिर सद्गुरा ने आप दरवाजा खुला आगे किया सी कि उनने पंच-पंच सिंगा दे जथे बार जाके लड़न गे ये दसना है क्योंकि अंदर खान पीन नू परबं चीज नहीं गए बड़ी खुशी दे नाल सहब जादी जिनू शेष्टर पखड़ा के पंच सिंगा दे जथे नाल मैदाने जंग तोरेया सी और उपर सचे पादशा जी जिकारे शड़ दे रे सन और जिस वड़े नेकानू मार के सहब जादा जी तेन सो चरन्वे फट सहब मैदाने जांके जान ली तियार होए संग ता उस वड़े सिंगा ने बेंती कीती हजूर पहला मनने नहीं फिर पंच सिंग कठे होके जिनाच पाई दया सिंग तरम सिंग मान सिंग संत संग ते संगत संग इनने क्या गुरू माराई तुसी सानू आप खालसा गुरू काय के ने वाजिया बख्षिश कीती है ते इस करके साड़ा बचन तो अनू मनना पढ़ना है साड़े वलू माराई बेंती पर तुसी सानू वड़े आई बख्षिया तुसी ए बचन माने के निख़ जाओ ये तुसी होए ते साड़े वर के अनेका संग होर साज्यान गे अगर तो अड़ी शहादत होगी ते असी गुरू के तो लबांगे ए प्रेम सी एक विजवान ने बचन लिखे आया के पगंबर महमद साब जी ने चोन कीती सी अपने सेवकां विच्चों चार यार बनाये सन ते बारां इमाम बनाये सन पर ओ चार यारां विच्चों जिड़े सी इदा निकाह कीता फिर करना प्या महमद साब जी ने पर गुरू कलगी तर पाधशा जिनना दी चोन एडी महान है पंच प्यारे जिदे चुने ओ सद्गुरू कलगी तर पाधशा दे पसीन ने था आखरी दम तक अपना खून वहंद रहे गुरू कलगी तर नमके जैंग व मोड़ नी सी सकते फिर हजूर कैने लगे दया सिंगा मैं एंज आम व्यक्तियां वांगा नी निकलांगा लोग तो अनुतान ने देंगे तो अड़ा गुरू कायर बनके निकल गया मैं दसके जणा है कैने लगे जिए शर्त प्रवान है फिर हजूर ने अधी रात नल नर वजाया से व्योंत दसी सी के पिछला शोटा दराजा उद्र दी से निकलना तिन संग साथे नाल निकलनगे दया संग तरम संग ते मान संग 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 ते संगत संग आखरी दम तक साथे थां ते बैठके जिकारे शटनगे लड़नगे शहाधत पॉंड तक दुश्मन नों पुलेखा प्यार हवेगा कि असे यह थे यह. पर असे दसग के जा रहे हैं. नर संगा वजाया साथे तिनवारी तो उना दी पाशा फार सी वेच हजूर के आसपीर हंड मेर वद्र हेंददा पीर जा रहा है तिन वारी ता फिर सद्गुरु जी निगले सन तिना सिंगा नू कहा सी साड़ा विशोड़ा पैजेगा अकाश देवेचे के तारा तुरू उस तुरू तारे नू सजे मुड़त रहके चले ओना अगे साड़ा मिलाप होवेगा सो इस तरह दी व्योंदबंदी करके गुरू कलगी तार जी चमकावर नू शड़ के निगले सन ये थेवी जित पराब्त कीती है क्योंके दस लख दा वड़ा केरा श्री गुरू गोबिन सिंग साब दा सिर कलम कर नवास दे सी जहां जियोंदे पकड़ लो जहां मार देओ पर सद्गरू जी उनना दे काबू नहीं आए एवना दे महान वड़ी जेता है और नाल आपने सिंगानों चाली सिंगानों आखरी दावन तक लड़ाया दुश्मना दे दंद खटे कर दते क्योंके दुश्मना वंदरे पांच पर इसी पे गुरू कलगी तारदा चलाया तीर व्यर्थ नहीं जाएगा निशानना फुंडे गई इस करके जड़े उनने जर्रेल सी होता समणे होंदे नहीं साना होरना सपाईयान वंगे पेदे से लड़नवास ते एक आया सी ना रखां नवाब मलेर कोटली या शेर महमद खां लिड़ा सी दा सका परा ना रखां उनने पड़ी लाग उपर चड़न दा जतन कीता सी गड़ी दिकांद ते ताहजूर ने कतीर उननों बख्षिता सी ते सुर्मा जम्या जिनने बैठके दमगजा मारेया के जहां गुरु कलगी तरदा सिरवट के लिए हमांगा जहां मैं नहीं हमांगा शाबाश हो दे सुर्म गती बखाई उसने और ख्वाजा मखदूम जड़ा सी उन्हों हजूर ने मर्दूद लिखिया पर उन्हें मी जतन की पर साधी कलगी दी चमक वेह के डर गया ते कंद दे उले शामें पजिके जान बचाई काश किते मेरे समणे हो दा एक तीर मैं उन्हों में बख्श देंदा यू सद्गरु महराय ने दुश्मन नुमी सलाया जो सलौन जोग सी रहो विचार ऐसे पिता गुरु गोबिन देती है दो सहब जादे क्योंकि उन्हें कोड़ शेहित्र थे आर प्रबंद नहीं सी और पकड़े गए ते उन्हाने कंदावें चिने जाना मनजूर कर लिया पर ओ अतरमदे के गोड़े टेके नहीं गए साधी तरमनों साधी कौमनों चार चैनल लागे गए गए ने पाव अगलियां कोड़ शेंदे कोड़ बचन दा कोई अपाई नहीं सी अगलियां को मुका नहीं देता पिता अनु शड़ देंगे आगल मनजूर कर लो नहीं फड़े देफड़ के मार देते उन्हादी विड़े आई भी कीती है मिर्जा हकीम अलाह यार खाजोगी मुसलमान ने पर ओकेंदा गुरु कलगी तर पादशादे जेड़े सहब जादे होए ने उन्हावर किसे दी कुरबानी ने मुसलमान लख़दा ओकेंदा क्योंके उन्हान बचन वास्ते रा दस्या गया सी कि तो अनु शड़ देंगे तो अनु हूरा मिलनगी यां बहिश्त वेच तो अ जो दी दंदिया होन जोड़ों के अपना नकसाफ करना ना होदा होए कोई पांच साथ साल दी उमर वद तो वद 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 वनना साथ ते नौ साल दी उमर लखी है साथ ते नौ साल दी उमर नहीं किसे ने भी लगी साथ ते नौ साल दी उमर देवेच उनने महान कुरबानी किती खैर रहो विचार किते फिर समा मिले आता ये सबंद वेचे कुछ बेंती करांगा संत क्यानी गुर्बजन सिंख खालसा पिंडरावाले वाँ पुर्श साड़ी सिख कौम दी महान हस्ती होए नहीं क्योंकि उन्ना ने खालसा पंथ वास्ते बहुत वड़ी देन देती है जिनना समया दे वेच विदवाना दी बड़ी काड सी हरमंदर साब केसगर साब दामदमा साब पटना साब हजूर साब आदक स्थाना थे उन्ना दे पड़ाए वदे आर्थी सेंग होणता कि सेवावान ने बहुँदे चले आ रहे नैं क्योंके शरोमनिक मेट्टी नूंवी जदों कोई स्याना विदवान चाईदा उन्दा सी गरंथी संग जया कथा वाचक त्यों मापुर्शानू बेंती कर दे सी के आपने जथे दा संग कोई सानू देओ ता मापुर्श खास हदायता करके अपने चून में वद्यार्थियां वेचों सिंगान उथे पे इदर हैं सो गुरू के प्यारे ओनना ने हुण तक महान सेवावा कीतियां ब्यंत विदवान उननने पैदा कीते अपने जीवंदरान उनना दे सबांद चे संखेव जी बेंती संत गयानी गुरबचन संखाल साजी दा नगर है अखाडा जगरावा दे कोड जला लुदे अनावेच पाईवीर संग ने एक ते आस्वेच जेकर आवल खेडी पेंड़दा कीता कटना हूब भूल ही है हो सकदा आवल खाडी तो खेडी तो ही अखाडा पेंड़दा नाम बढ़ेया हुए जगरू कलगी तरपादशाय से पेंड़दा गये सन ता मापुरशादे वड़े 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 रहे हैं चो माई सेवी उसने अपने पुत्तर दे सेरते दुद्धा काड़ना चुका आगे लेंदा सी ते शन्ने दे विच दुद्ध पाके विच मिठा कोड के मिडाई वा जगरू कलगी तरन शकाया ते सिक संकतां वलेंदा दो देसके विचितर उतल के अगड़के विच दरने की तन खाल सा जोई एक शन्ना दोद पेड़े विच करदा मीरा खाल सा नदियां बार कंद ऑर उस वड़े माई सेवी नू को आए अधरे प्रेयरना करको आशी पावन गे होर बढ़ी लोकां दी, दास माधा की चाहिए दा, ता उस माधा ने क्या सी एक ब्रह्म ग्यानिस पुत्र साधी बंसवेच होवे, जिड़ा कुडां तार दावे, ता गुरु कलगी तरने क्या सी ऐसा ही होवेगा, उस माई दे पुत्र महबत संग ने अमर्त शक्या है, मह पुत्र होजने पाई माना संग जी, ते उना जी तरम पतनी दा ना सी राज काउर जी, तो एसे प्रकार फिर मह पुरुष्या दे पिता जी, बाबा अरूड संग जी, बर्मा फरंटीर फोर्स दे वेच परती सन ग्रेजयां दा राज सी होदों ते बर्मा मी इना दे दीन सी ते बर्मा दियां रवनीक पाड़ियां वेचे उना जीवन बतीत होया है और इस प्रकार उथे उफावज दे विर सी ते गरंथी दी सिवानों देती गे इसी बड़े स्थकार जोग वेकती जान के, उन बाई उना ने उना दी तरम पतनी दा ना सी अनंद काउर जी, ओ चाहिए दे ताया जी, सरदारकान सेंग जी, बोट वड़े तुरंतर विदवान दे बड़े रागी संग होया है और इस से तरह आप जी दे पराता जी, हजारा संग जी, ओवी बड़े वड़े वड़े होया होया हर मंदर साव गरंथी दी सिवावी नबाई दिया सिक संगत ते माग में ने दी पूर्ण माशी नू उन्नीस सो दो सानीस वी उन्नीस सो अनाट बिकर मी सम्मत नू अमर्त वेले टाई वजे आप जी दा जनम होया सी और बचपन तो ही आप जी नू पिछले जनमा दी कुमाई सी ते ए मस्त रहीं देसन होरना बचेया मांग श्यतानी चला कि चंचलता ये नावेच है नहीं सी और आप जी दे ताया जी कान सेंग जी आप जी नू विद्धया पड़ा हो दे रहे जो तेरा मीन्या जी ओधों ही माता जी ता कालवास होगे चलाई कर गे सी फिर आप जी पुवाजी जेडे सान किशनपुरे साइब कार जी फिर उन्न अंबास मां बानी पड़या कर दे साना मां पुर्षाने एक वारी बार बार पुछन तों बजन दस्या सी कि संत संधर सेंग खाल साईदे कोड आउन तों पहला गुरु गरंशादे पांच सो साइज पाठ़ा सी कर चुके साईब पांच सो साइज पाठ़ना कर ले सी बानी एंजिक गैसो जी संसकार सिओन नाए बैर क्योंके और अग्रभ कर वेचोई ताँ फिर ओदों सिंग सबा लेर चली, ते ओस सिंग सबा लेर दुरान इना दे पेंड अखाड़े वेचे बहुत वड़ा समागम होया, दिजिदे चे खंड की इतन जभे वाले पाईरन तीर सिंग जी भी, ते होर वी जमें बुड़े दल दे मेरे खेल गयानी चेत सिंग जी सानुदों, इते आदक वड़ियां वड़ियां हस्तियां उते पहुंचियां, संत संदर संगाल सा पिंडरावाले भी पहुंचे, बड़ा बड़ा समागम होया, कथा की इरतन दा, ते हुक्म नमा साब आया सी, आद पूरन, मद पूरन, अंत पूरन परमेशुरह, इस हुक् इस परकार फिर कथा सुन देयां सुन देयां, साधे अंदर वाई गुरु मंतर दा, एक रास सिमरन चालू हो गया सी, ते फिर जो कथा करके संत हिड़ा उतरे, ते इना ने उननों फते बलाई, ते फते बलाए के बेंती कीती, उनना पुछिया दस पचंगिया की इच्छिय तेरी केन लगे जी नामदा रंग चाड़ो, ता उनना कैसी गुर्मत में एरीत पेयारे, अमरत शक पंचा है ततारे, पामें जनम बेले आप जीदा अमरत संसकार ज़ड़ा हुंदा होया है सी, पर उनना ने कै अमरत शक के हुंद तुसी ज़ान हो, त्यार बर त्यार हुँ ता इस तरह उनना दे आख्छे लाके उनना दे कोड़ों पंचा पैर जो लगे मापुर्श अमरत शक्या त्यार बर त्यार हुए ते इभी उनना कैता सी, गुर्बानी देता, अगे बड़े गुडे रंग बाने हैं गुर्मखा, दास और तरी की इच्छा कें दे सी, नाम रंग चाड़ो, कैन लगे वाई गुरु मंतर दा जो सिमरन तो अडेंदर चालो होया आखरी दम तक चाल दा रहेगा, सो इस परकार फिरो मापुर्श दस्या कर दे सी, कैसी पामें बराजे हुए, पामें किसे ना बचन कर दे हुए, कथा कर दे हुए, एक मेंट से किंट भ ननकाना साब, पंजा साब, देरा साब आदे कस्थाना दे दर्शन कीते, तो थोड़ा समा पहला शहादत हो इसी, पाई दलीप सिंग वर गयां दी, पाई लश्मन सिंग वर गयां दी हुए, तो सारा कुछ निजारा वेह के आए सान, बहुत चेत जबराग उत पन होया, सिर हर मंदर साब आ के कुछ महिने रह, तो ना ओदों सवा लख जबडी साव दा पाठ, छती लख मूल मंतर दा पाठ, ते ब्यंत वाई गुरु मंतर दा सिमर्न कीता, ते हरकी पाउड़ी उपर तीजी मंजल दे बैठके सिमर्न करया कर दे सान, इस तरह बहुत कट बराई दे स आप ही बचन दसे ऐसी संत करतार सेंग जिनू के पाई करतार सेंग जी थे गुरु कलगी तर पादशा ने इस मंजल ते सानू दर्शन दे के साड़ी चोड़ी परी सी, दस तेरी चोड़ी भी परवा दिये, तो ना आथ जोड़ के कैसी जी में तो आड़ी मर जी, ता फिर बचन कीता सी पाई करतार सेंग जी दम दमी टक साल दी अगे वदियार थी नो पड़ाओं दी जी में वारी तो आड़ी लओनी हैं, तुसी नो तियार बर तियार हो जाओ, तो इस परकार यो मह परश उते सिमर्न करके हर बंदर साब फिर अपने नगर पहुंचे संग, फिर इड़ा वड़ा कड़ावा सी सारे शीदानों जफिज लियाया सी, असी बेंती कीती, ता गुरुमारी ने कया तुम ही आजा, तो सानु मी हजूर दे हाथ लगे संग, इस परकार दर्शन दिदार हुए, फिर संत संदर संग खाल सा पिंडरावालें दे जधे वेची जार अ शादी हो चुकी सी माता किशन का और जिनार बसंत संग दे सपुत्री सानों हो, ते फिर आप जी दे कर दो सपुत्रा ने जनम लेया, पाई करतार संग जी, जनादा सरूप बिलकुल माँ पुर्शावर गा सी, ते हैवी सादू सबासन, ते शोटे सन पाई पगवान संग ज उनना दी अंसबन सोणवी रुदरपुर जूपी वेच वासदिया, और गुरमत गुर सिखीच परपक ने सारा पुरवार पुझे बैठके रोज राय रास्दा पाढ़ करदा, ते कठे ही बैठके पुझे परशादा पंगित लाग शगदने, उननना दी पोत्रे होई ने बाई अवतार संग जी जुआजिकल कथा दी सेवास पंथव जंदवार रहे ने, सो गुरु के प्यारे हो, इस तरह ओ मापुर्श गृष्टी हुन्दे होय भी नरलेप रहे, संत सुंदर संग्खाल सा पिंडरावालेयां कोडो होर विद्या पड़ी, और गुर्बानी दे गोजपाव अर्थों ने पड़े नाल ओ एक सो एक पाठ जबजी सावदा पंच गरंथी दा नितने भी करया कर दे सान। ता इस प्रकार एक वारी जाब कर दे होयां, जबजी सावदे पाठ छ्यासियां पाठ कर रहे सी, ते उस वड़े उन्हादी देबद्रिष्टी खु बाद वे शामानों क्या ने ग्यानी गुरुबचन संग जी एक गुरुमारा ने तो अड़ी ते बख्षिष कीती या ग्यान खंड वेच तुसी पहुंच गए हो, ये तो अड़ी देबद्रिष्टी खुली है, होर भी वस्था आज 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 तुसी इस तरह जार के रखना जाब कर देरो, सिमर्न कर दे रहो, फिर एक दन उनने अखा देगोंजी को अखर लंगे, उननने जागे फेबेंती कीती कि सिमर्न कर देएंज विगन पंदा को अखर लंग देने, तांके इस पाश्टासान के बिलकुल, के इस कुछ लेख लेओ, फिर अगले देज जी तो लिखे उस संस्क्राइब करशे जडि परणी संस्क्राइब कर देगे बेदेविए, उस संस्कрос ग्रसे लेकले अंदे तांज पीज लेलें सब्सक्राइब अज़नी, यह तो आड़े सिम्रन्दे परताब करके ज़ेड उयद विदिया है तो आड़े के हाजर होगी हैं फिन जिद्धों काीज घथा रहा ही समय तुसी को प्रमान देन ख्याल करोगे यह सारी यह विद्या तो अड़े के परगट होनगी है जितों मर्जी गरांतिचों तुसी प्रमान दे सकते हो सो ओ ता ऐसे हाई सान उन्हाद एक वद्यार थी सी बाबा दिदार सेंगों ता नां सी फलाने रिखी ने फलाने रिखी नू संकल अपदे नाल पड़ा ता तुसी कथा ज़से यह तुठे ओ ते संकल अपदे नाल इस सारी विद्या पड़ा दे ओ बैब अगनी पड़ी जन्दी में थूँ फिर महाँ पुरशा ने क्या सी के गरंथ कठे कर लो ते रात अदी रात बारावजी उठके शिनान करके गरंथ खोल खोल के रखी जायो जिनने गरंथां दर्शन कर लोगे सारे कंठो जानगे और बावा दिदार संग जी ऐसे ही संग पड़े खुछ नी से उनने सिर्फ दर्शन कीते सी ते जदों में किते उनने जाके को बजन पुष्दा सी उसस पड़े फट जवाब जंदे सी जे कि आप बजन कर दे सी ते सुनन वाले नूँ पदा निस लगदा केड़े गरंथ जो बोर रहे तर पुष्णा पहिंदा सी जी ए बजन केड़े गरंथ लगे और तां दस दे सी फुलाने गरंथ जने थोड़ा ही समा होया उनने साल यहा गयारा नतु खैरा नसी राख दे पहला तो बिल्कुल थोड़े यह सेंग रखदेसान फैर संत संत्र संघ्ञालसाजी कोड़ों विद्या पड़के ब्रह्म ध्यान दी वस्ताव न ने प्राब्त कीती फिर संत्र संघ्या खालसाजी ने अपना श्रीर त्यागन दा समा नेड़े जान के बोपार आये दिखे, मैं संखेप च बेंती कर रहे हैं, बोपार आये नगर लोदे आने जले दे अंदर ओथे नेड़े सरों दा खेत सी, ते ओथे पहला माँ पुरशाने, चालिया दिनाच गुरु गुरु गुरंसादी सारी कथा सुनी ना देखोड़ो 18 पत्रे गुरु गुरंसाद रोज, संत गुरु बजन सेंग जी 5 केंटे सुधेरे, 3 केंटे शामानू, 8 केंटे रोज कथा सुननों देखे संगत वेचे, संत सुन्दर सेंग खालसाज ने आपे सारी कथा सुनी, जदों कथा दा पोग पे आ, ते ओ सुनले फिर माँ साड़े पास सी, वो सारी दी सारी विद्या एस संग ने ग्रैन कर ली है, जो कुछ साड़े पास सी, सारा कुछ इनू देता, और फिर क्या, के पाई गाहां तो दमदमीट किसाल दी पढ़ाण दी सेवा हैंना वसी सौंप रहे हैं, कुछ दोतन सिंगा ने इरखा भी कीती सी एकने क्या जी, एता एंजा जी में मोर दे खंप बड़े सोने हंदे आ, अवाज बड़ी सुंदर पर अपने पैरानों वेख के चूरदा रहींदा, ता माँ परशा क्या सी, तू सदा चूरदा रहेंगा, और एकने क्या सी, सारा कोई तुसी यदी चोड़ी पाता सी, इनने बोलेया संतां दा बीरसी सबाह सी, ते इस तरह उनना ने ननू जिम्मेवारी जिनो देनी चाहिए, सुरोपा इना लेयांदा इरखावास, माँ परशा किन दरे सुरोपा लेयाओ, इसे नू सुरोपा देना, दस्तार देनी है, सुरोपा ने को लेया, फिर माँ परशा ने वाजे वाली फुलकारी लाके, इना दे सीस्ते रखी, ते सरों दे फुल तोड़के इना दे सीस्ते रखे, लैग गुरबचन सिंगा, इस सरों दे फुल वांग, तेरा हिरदा ते तेरा चेरा, सदा वास्ते खिड़या रवेगा, ते इस तरह सारी जिन्दगी खुश अंदर इनी आखाँ खुली आओं यहां, कि ओ अंदर ली आखाँ दे नाद सारा पड़ान चिलाओंगे, कले कले संग बारे पता हुवेगा की करदा, ते तेरे वरगे नेका इना जा गड़वाई बान के मगर पजे फेरनगे, तूना फिकर कर परमांद यहां पर चला लगे, इतियाद की इरखा पैदा हो जान दी है, बढ़े आई दिश्या पैदा हो जान दी है, आपां किसी दे निंदिया करना पे नहीं, हर जीवी अदूरा है, कोई पूरा नहीं, पूरा जिनुंपरमेशर पूरा करे हो उन्दा है, रह विचार ए उन्नी साओ ते ती दे वेच, म मेरा खेल अठाई नहीं कथा चाल रही सी, बसंत राग दे वेच, जदो उन्ना ने सरीर त्यागया आपदा है, और उन्ना जीवन दियां कटना है, बढ़े आलोकों के जियां, बढ़े विचितर जियां ने, एक वारी माँ पुर आम ही हुंदा सी, जदो राजनु बराजे ह करके सिंगा ने वेखिया, अठारा पत्रे गुरु गरंसाव जिबानी पढ़ दे जा रहे से, कोई लगा मातर चे फर्क नी पहन देता, इदा मतलब है नहीं कि उन्ना ने बाणी बैबागे कंठ कीती सी तान नहीं, रात भी सुते पे भी गुरु गरंसाव दे दर्शन कर द जिए कदे कदे दर्शन हों देरे गुरु साहब आना दे फिर जदों दी बड़ी बख्ष शोई अबरम ग्यान दी सो जदों गुरु गरंसाव महरा आए दे ताब्या सी बैठके रमाला चोक दे हां मन चछा जागे दे साइं सद गुरां दे दर्शन पर तक सन हों दे नहीं यही बचन संदर संग खाल साजी ने किया सी और एक दो बचन महा पुरुशन दे जीवन सबंदी आप जीनल संजी करांगा पाई दर्शन संग मान जी दे दादा जी पाई रतन संग जी ओ दास दे नाल बड़ा प्यार कर दे सी क्योंके मैं उनना तो एह बचन पुश्दा र पाईद ते ओ मान पुरुशन दे जथे जरहीं दे सी उनना दी तरम पतनी इनू संत जी पहन जी क्या कर दे सी पुछ यह क्यों कि पिछले जन में सडी पहन सी ते ओ सतकार भी बहुत कर दी सी ओ दो में जी कारबेटे सान ते ओस लड़े परशादे पकार रही सी ओ बीबी त ते ओ विचर देहून के यह थे पंजाब साथी लागे बने ता के ते हैं नहीं ओ कैनल लगी जी में बेबे नानकी ने गुरु नानक साफ नो याद कीता ते एमनाबाद तो सुल्तानपुर पहुंद के सी बेंदवेची महां पुरुशन उकेडी दूरी यह ते कैनल लगे यह तरी पावना सची होई ता हो आवी सकते ने मैं भी मन दाएंगा अजे इनाए बचन वया सी ते उना दा दर्वाजा खड़ किया दर्वाजा खोले आपाई अमर संग ने पा गालबाद नी पुषन देती कि आज ए पुषन लगे सी भी कितों आया जी किते ऐस वड़े ज बटेर चनगा पाई इसी बड़ी दूर जानाए उन चलिए बस उखने एकाई शक दे किया लिए उसाख भे तोर न घया सोध आर नगर कश्वा लोद의 shrank जोनी तो तोरन गया तांके ने चनगा फाई अमर संग ए तूसी कुछे आपी दास कितों आया सी उकेन लगा मेनू माँ पुर्षा मना की तापी जदों तक सादा सरीर है ए बचन परगट नहीं करना इनना उष्भ के रिंदे सान परगट नहीं करना सादा सतकार लोकां जब देगा रोड़ा पाजेगा बड़ी कराम आता शकति यह इनू वो पर जदा जद करन तोने दसेया भी तेरे कारा है सी तेनु ता पता इया मैं दास दिना पि ननकाना साभ सीगे महा पुर्षी जथे समेथ ते बार नू तुरे जांदे सी मैं पाट सूना रहा सी बाणी सूना रहा सी ते ओस एकदम रुगगे मेनू केय लगए पाई निश्य अपने नारहान वड़े शोटी तो शोटी उमर दे सिंग महीं पाई टे जी शब बोल दे साृप टसे सिंग दान राज़डन सिकरदे पाई फलणा सिंग जी तुछल सेंड करो जी शब नार जिरू बोल दे सा और के हैसे इसाड़े वद्यार थी नीए तर्दे सेंग ने सानुपड़ा उन दी सेवा वेली हुई है, असी नदी सेवा करनवास ने, साड़े बराबर ही असा थो काट नहीं, इस परकार गुरू के प्यारे हो, कि अंदे पाई निशत्र संग जी नेतर बंद करो, मैं नेतर बंद कर ले, बेंदक बाद किने नेतर खोल थाया से, पाई मकांद संग जी ऊजने टुडागे पेंड़े पाई मकांद संग जी, बहुत है गुरम ditष प्यारे है धानि कि पाई मकांद संग जी पाई मुकांद सेंग जी ने, तो मंचे ते बीठे बानी पड़ने, तो महा पुर्ष कूल चलेगे, तो उना फटे गजाई ता हासके कहने लगे, पाई मुकांद सेंग जी, तुसी साथ नाड रहें दे हो, मान वेचे कोई इच्छा है, उना क्या जी हाँ, एक इच्छा है, त कि अधे जी जदो अस दुनिया तो जावां, सामने तो अड़ा दर्षन होए, महा पुर्ष कहाने हैं तक पाई मुकांद सेंग जी यह कह रहे हो, मेरा दर्षन, कि अधे ब्रह्म गया नही तो अड़ा दर्षन, छोप करके, कि असी क्या विल्ठे आवी पाई मुकांद पर तुसे ही बड़ी होरी चीजी मांग ली दर्शन ता गुरु मारा जे करी दिया कि इंदे हाँ जी ओ ता हुने ही जाई देने पर तो अड़ा दर्शन वी अंत वेले होगे। मैंनू यकीन है कि तो अड़ा दर्शन हो गया ते मैं मुगतो जाना। ता मांपरश किया लगे अश्या पाई मकांद सेंग जी जे गुरु कल गीतार नू पाया तो अड़े अंत समय दर्शन करांगे। उधर बचने की इता तो अड़े दर्शन है करांगे। ता फेर दासदेने संग पी मां पुर्शित ठुली वाल पंड हे माल वेचा ओथे सवनवान तुकर दामी पाई कर्म सेंगडवई के जा गढ़े लया ते आप पाँजआ। गड़ी करायते करके पाई कर्म संग्डवाई नार लायके दोमें बैठके ते टुड़ी के पंड़ पहुंचे गड़ी बार खड़ी की ती फिर आप पैदल चलके गड़ी विच दी गए पाई मकांद संग दे कार जोंके बिर दवस्ता शुटी दे तीसी कारजान दी ओ कारज पाई मकांद संग जी अपना बचन पूरा करना है तो अड़े दर्शन कर लिया है ते बस दर्शन दें सारी एक बेंदवे ची सरी शड़ता पाई मकांद संग जी ने ऐसे सी मापुर्ष और किना समा वयानू साचखंड गयानू आज तोंको वीक साल पहला संत जर्रेल संग जी पेंड रोडे पेंड पाई शाम संग जी रिंदे सान ओ संता दे नाल दो वरे रहे सी दो साल पाई शाम संग जी ते उदू बाद उने गरिस्तनों तार्न कर लिया ते कार्चागे सी शुटी लागे एक चकी सी आटा पीन वाली रूम पिंजन वाली मशीन ते बाद तरमदी किर्थ ते नेतने में पके सान एक सिफट वाली गालाया भी वड़े माफ वर्षयां दे जिन्ने शगर्द वद्यार थी ने आज तक वी जड़ा को जियोंदा जां ही जिन्ना दे दर्शन कीते वेखे ओ चौथे पैर रात दे बलके तीजे पैरी ओठके नेतने में आस दे निजमी ने अजे तक वी हैं और एही उन्हादा सबास ही पाई शाम संग जी दा ते उन्हा ने आज तों वीक साल पहला दी गल्लाय चिड़ाई करम तों पहला तेन देन पहला आपने बेटे आनू किया बेटा जी परसों में चले जाना मेरी यह ती आनू में साधलो चले जाना है तुसी ते चंगे पले हो किन्दे बेटा एक गुरू की बाणी दा बचन है नान के कच्चड यहां से तोड टूड सजन संत पकेया वे जीवन दे विच्छड है वे मुया ना जाही शोड़ उस हाचिखंड वासी महा पुरशी जिन अदी संगत मेनू जिवानी सी तो आनू ले जाना है ते उन्हें दा बचन अटल है मेनू पूरा यकीन है वो जो कुछ बोल दे सन ओही उन्दा सी इस करके वो मेनू पर सनो ले जान गे समा आ गया ते ठीक ही तीजे दिन जिन्ने वजे ते जिस जगह ते दर्शन वैसी ओथी पाईशाम सिंग ने श्री खाल साई धा और थुड़ जी बेंती करते न पर श्री में ऐ सिर आगर बाबा जिगंदर सज्ग ने एक होर पर आता सन पाईञ बसंत संग जी ते माता नesकाoot आण चटीजी कोखतों संत замiche जब ऑ़ संग जिन मेल पहला विया है सी बाबा जिगंदर संग जिन जू झीन आर तो जादे लोग पौने दो क्रोड शैद मरे सी हो दो टाई क्रोड उदो चड़ाई कर गे सी ते फिर हालात नार्मल होए ते रोटे पेंड़े संत करपाल संग जी बड़े गुर्म प्यारे उनने बाबा जिगंदर से नो कया सी के तेरे प्रानल जडी बीबी विया इसी ने आ प्रानल जड़े असला कीती ते उनना मन जूरी देती के सी पेंड़ा बन के रवागी यां मैं कोई वितकरानी करांगी यह संत जी इंजे कहीं दे फिर तूसी करो फिर माता ने आलकावर जी नो बाबा जी गंदर संग जी विया के ले ले आए उनना जी कोखतों फिर तेन सं तना हो यहां पाई वीर संग जी संत जर्णायल संग ते पैंड जी इंदर कावर जी जनना जी इती कनेड़ा जा और कनेड़ा जो ना जड़ाई किती सी सो इस परकार वह परशादा जनम दो जून 1907 नो बाबा जी गंदर संग जी ग्राय माता ने आलकावर जी कोखतों होया जी और आप पंजमी जमाद तक पड़े ने पर आप जी एसे तरह बड़े गैर कंभी रते बीर सी सवाहाँ सी गा बचपन तों ही और इना तेज परताप इना सी नगर नवाशी दस देने के ज़ो आप जी खेतां जो किते तुरे ओंदे हुंदे सी ना ते नगर नवासी गल क्योंकि आप जी जिथे जिस कमरे दे बैठके सिमर्न कर देशन उत्हों कई वरी अलोप भी होए नहीं यह प्रवार जान दे शोटे शोड़े बचियां में पता सी जगल दा तो इस तरह आप जी दे प्रातान एक वरी वो श्राब पीन दा दी सी ते श्राब पीती हो को मिल तो इस तो करें लगे श्राब न पी आकार ãyस ता मुण कर दे श्राब शाड़ दे टा मुणा हूसराब पूर न जुझा थे जग तो तनू म है नुझा जंता लिए और फär बडू आलाज को लिद्न ऐख भी अगल न बटी यह औशन दिस्या घया देत woo जर्नेयल सिंहा तेरे बचन दढ़ें जो जा है ते तुम कोई अरदास बेंती का रहे बहुत तडफ रहा बड़ी बुरी हालता है। फिर वहाँ पुरिशा ने अपने प्रातानु क्या के ते उठके खड़ा हो। हरमंदर सावाल नो मुह करके ख़लो के अरदास करके आयतों बाद शराब नहीं पीआगा फिर सूल भी कदे नहीं होगेगा। ते यह ना शड़ी ते यह सूल नहीं तो फिर उन्हें उठके ख़लो के अरदास कीती ते उदा सूल लाट गया। रह बिचार होर भी उन्हा दे आत्मबाद दे बचन। एक वारी आप जी पिंडरी गए पिंडर कला नगर वेच ते ओ थे दो परवार नहीं देशा नहीं एक अमरतारी परवार सी दूसरा शराबी कभावी सी। शराबी परवार दे बजरुग नाल अमरतारी परवार दा बजरुग गल कर लगा। तुसी कदे ख्याल कीता है, साडी जमीन तो अड़नलों का अटा है, पर अशी बड़े सुखी हैं, तो अड़ी जमीन बड़ी, पर ठूटे ना कनाली खड़कदी है, गरीबी है, अकड़ा कलेश तो अड़े का अरजरें दा, कदे ख्याल नहीं कीता है। करें लगें, हाँ यह गलता है, तून दास की करिये, कि अधे महां पुरिष आरने संथ जर्नायल संग जी, ते कोई सिवा करो लंगर वेच, की करिये, उना का कोई खांड दी बोरी, आटे दी बोरी, कुश लेया हो, ते नाले अपने बेटे नू का हथी सिवा करें, उदे पांदी समापती ते अमरसंचार भी हो जा, पर उस बजर्ग ने मेनू खड़े कीता संता आगे, क्या जी एना ते किर्पा करो, ता संता ने सिर्फ एनाय बजन कीता, सिंगा आज तों बाद केस दड़ा ना कटाई, मेरे वास्ते सोखा का मसी, शराब शड़नी बड़ा उख पर केस दड़ा रखना सोखा जी मैं मने के साथ बजन दी, अगले साल फिर आए, फिर उस बजर्ग ने मेनू इससे तरह सिवा कराई ते संता के खड़ा कीता, फिर संता में क्या सिंगा होना अमरत पान का राज अमरसंचार भी होना है, ते मैं करना लगा ना बाबाजी, एक जी शामानू, मैं गाली शराब नी शोट साग दी, महापुरश कें लगे, तू सिर्फ साथा इना बजन मन के अमरत पान कर, शराब पीण दी तेनू मना या राज के पिणी जिनी मरजी तरह मन करेता ह। जे इथे कुछ वज अगया ते तेनू शराब नी पीण दे आँगे, अजिदा डिरेक्ट केया संताने, आम तोरते होजा बजन नी सी कदे कर दे, कि इंदे जे इथे कुछ होया, तू शराब वालनू वेखेंगा भी नी, इस जम्मेवरी साड़ी, तू शराब पीण दे पीले मैं, कि इंदे मैं बजन मनना पेना सी, फिर मजबूर हो गया, पी अजिए पता, मैं अमर्त शराब लेया, ते मुड़के कदे फुरना नी आया शराब दास दे पिता जिनाल भी ऐसी कटमे कोई सी, मेरा पिता शराब भी पींदा सी, और भी बड़ा कोशन, पर जो शुटे एको दे नी शुट गया सी, अर दास गीती गुरु मारा दे चेरना कारें दी संगत दा एलाब है, नरका चो कड के सच खंड वेच पिचाउन वाले ने गुरु के प्यारे, तो इस पर कारो तरसेम संग लगा भी अमर्त शाकलिया कदे फुरना नी आया, कार वेच भी रेला फेला होगी है, बड़ी जमीन असी खरीद ली इत्हों तक के मेरा ब अरफ के वो थेक रसाल संग नादा तकडा जवान बंदा, नौजवान सी, वो संत जर्नाल संग बास्तों निकले उत्रे, क्यान लगाओ बाबा, तू अपने आवनों संत काओ ना, जिड़ा तू जवान उड़ाई मैं, आव एह मिरनाल दस्त मन जाला है, आव भाण के वेख अपना पंजा की वहाना है, तेनू अपना पंजा ओवखावेगा जिनने पत्थरा नू पंजे लागे पंजे साब बनाया, तेनू अपना पंजा ओवखावणगे, बस इना बजन करके, किसे दे कार चलेगे उत्हों बस जबीथे, ते नेड़े पेंड़ा एक होर, मुठे नेड़े उस्मान उस्मान वाला, मैं गया हो थे कई वरी उस्मान वाला पंजा, ओथे पाई गुरदयाल संग जी, दा कारसी उत्हे संत चलेगे, ते ओ जड़ा सिना रसाल संग, जदो संताना मिला पोया, नक बजन होया, ओधो युनू कुश हो गया, ते ओ वाहो दाई पै वरोजपुर जले लोकांदी बोली है, वाबा बड़ा या राजड़ा तेरे कारया मैंनू बढ़ा, संताना पुश्या करने लगे आउन देओ, जदो गया ते दड़ करके मंजे दे कोल डिग पया, तो बहुत ज़ारा, मैं नीसी तेनू समझ या, पर तू पताने मैंनू की क अमर्त शक्या नितनेमी बढ़ा, उनीसो चरासी तो बाद उने जूजदिया होया, शहादत प्राब्द कीती ते ओधी याच गुर्दुरा सा बढ़ा होया, गुर्दुरा यादगर बाबार साल संग जी शहीद, कि थे ओ श्राभी कबाबी बंदा सी नित दा श्राभी, इस प्रकार रबदे प्यारयां दी संगत द्वारा हर एक सहाथे आया, वर साने बहु तेरे तेसलाग मुगत पहेकन दे रे, उनीसो सततर वेच्च संतकरतार संग दे शरीर त्यागनतों बाद हो मुखी बने सी टक साल दे, अठतर वेच्च नरंकारियां दे थों जो शहादत हो जथे ते संग कठे कीते ते बचन करनाग पर सिंगो, सिंगा दी शहादत होनतों बाद, तो अडे जीवन हो रुचे सुचे बनने ही चाही देन है, पर तो अडे विचो मेरी गैर आजरी वेचे कोई संगाने नेतने विच फरक पाया है, आपने आपी उठके अपनी गल्ती म उठो, तुसी फलाने देन जाब सावदा पाठनी सी कीता, पाई जिस बीर सिंगी तुसी उठो, तुसी दो बाणियां पड़ी हैं सी तेन बाणियां नेतने में कीता, साड़े जथे एदान दी टले आई सानू मनजूर नहीं है, तेन सिंगा नू बारी बारी दसेया सी ते पर क्या सी के जिनआ ने मेन धुद्स देतीयां अनने मेरे अंदर भी कुछ पाया है, गुरू महरा है ने मेरे अंदर कुछ भशिष की तीया, इस जिथे जिथे देन शी वीचर देकले कले बारी मने पता, यह नहीं यकीन तो मेरे अगो यह जंगो, ऐढने मिटे दिला कर त पढ़ना, नेजम में चे रहना पढ़ना, तो यह महाँ पुरश जड़े सी उन दा असर प्रभाव सिंगा दूपर सी, नानक नवास वेच संग पूथी प्रकाश करके नेतने हूं कर रहे सी, छंथया कर रहे सी, ते आप उच गलां कर लाग पे संता बारे, संता ने दर्वाज कर दे, रहो विचार, एक शोटा बचन करके मैं समापती करन लगा हैं, जदो तरमजुद मोर्चा चल रहे हैं सी, नानक नवास दे वेचे कमरे चोन दे रहे हैं सी, ते एक पास संत हर चांद संग लोंगवाल जिन नो क्या जन दा, ओधी रहे हैं सी, ते अई थो न्यू टाइम्स अखबार दा एक पत्रकार इडिया गया, ते ट्रब्यून अखबार दा करमजीत संग ना दा पत्रकार उने दिलियों नाड लया, इंटर्वु करनवास दे गये संतां दे को, संत जर्नेल संग इंटर्वु भी कीती, ते हर चांद संग लोंगवाले नाल भी इंट इसmber पत्रकार ने किया तुम पहला दास अठर्मी सदीदे सिख्ण दा यास पढ़े आई, ते पुझाबी पत्रकार, सिक्ख पत्रकार करमजी संग शें कहन लगा ने मेंनू कुछ नहीं पटा, मैंनि पढ़े या, कहन लगा फिर मैं पढ़े या थि आस दे, मताबक मैं तेन अंदर समो के बैठा इदे विचे एडी दिड़ता आते एडी निर पैता है सारी दुनिया दी फोज कठी हो गए आजे ते दे गोडे नी लवा सकती यह अपना पामे शरीर दा तुमबा तुमबा करवादे पर एक किसे के चुकेगा नहीं और सारी कौम दा दर्द अपने आतानों मिलके तो गुरू के प्यारे हो इस वास्ते को बानीच बचन होंदा है पड़े ना ही पेद बुझ यह पावन और बचना है पाठ पड़े ना बुझ यह पेखी परम पुला है ते मैं एड़ा बुझ यह शबदा एदे अर्थां वेच कही चे रहां उल्जदा पी क आर्थ कर देने पी बानी दे अर्थ समझ लो ए बुझ यह पुझ आ गया नो नो जेडे चार बेद ठारां पुराण शे शास्त्र ने उनन दे वड़े वड़े ग्याता अर्थानु जानन वाले के इंट्यां बदी कथा करन वाले की यह तर गे हजूर के ने पड़े आ कभीर नामदेव जी रवदास जी कोई विद्याले जी जाके नी पड़े विश्व विद्याले जी शूदर नो ते पढ़न दा दिकारी नीसी इडिया दे वेचे सिर्फ उनना एक अखर अपने गुरु तो सुनेया कमाई करके उस वस्ताज पहुंच गे कि उनना दी बानी गुरु गुरांसावज बराबर लगी गई एक माई भूजय दार था जिमें बजनाय का लाल च शाड़े ओंदे ओ लाल च दोख पारी सबन वर्थां दने जाकवड़ा बजना या अखर समझन दी लोड़नी पसित अखर पदा कि इस तो सिखन दी लोड़नी लाल च शाड़ पर कौम दा दर दे अंतर है नहीं कौम दा दर्द मसूस करन वड़ा उद्र है सो गुरू के प्यारे ओ इस प्रकारदा अंतर हुंदा है जियां दे अंदर एक हन साड़े वर्गे परचार के एक हन पढ़के अमल चले आगे कमाई की ती जिनाने ओ एक निगाया बचन होर सुना आगे मैं सुमापती करांगा मा पंजा सथ विद्वान पैदा की तेने साड़ी कौम नों देते पंजा सथ विद्वान ते आप एड़े वड़े कथा वाजग सी संत संग मसकीन जी सीज गंज साब दवान च बैठे कथा सून दे सी ते जड़ा फुन है महला पंजमा पंजमे पाधिशादी के बाणिया दे प्रिंसिपल गंगा संग ने ते मसकीन जी पंदराइण कथा सून के कै गे उठे आशाश कार उठे किंदे ए विद्या पड़ी होई दा कमाल नी ए रबदी बख्ष उत्रों का उपरों का रही है ए पढ़के नहीं को सुना सकता जोग प्रिंसिपल गंगा संग ने नमशकार करके ग्यानी जी किते जाना सी कथा करन चले गया एडे बडे वद्वान सान एक साल दे वेच्छोन ने फुन है बानी जी कथा पूरी कीती सी ते संगतां ब्यंत जोड़ी हैं ते सिस गंशाब उन ती कथा ज रास भी बड़ा से ओ प्रिंसिपल गंगा सेंग कवारी संत अतर संग मस्तु और वाड़ां दे सामने उने खता कीते ते कथा वैच पांच खंड़ा दा जिकर कीता जपड़ी साफित तरम खंड ग्यान खंड-कंड सर्म खंड करम खंड साच खंड अठे संगत अध्य आत्मक पांज अवस्ठान वा थे इदे वेचोन आभी बचन सुनाया ब प्रेंसीपेल साथ ये जो को जो उसी sl Corona बाकमाल है ये परकी यहो जी अवस्था कद ऐ कोई मानी तो अधेद हो अशर हो यह जी अवस्था कद आबया वापरी तो फृदिनां अपरी आए अपरकाणा सीछिप गंगा ने वाफू तो आणू लोग संत मंद्जी ने जो मर्जीः पताने मिन्नों हो जी वस्था तो अड़ी है के नहीं पर मैं इस वस्था नो ही मंधा घथे होगं ने सकता के सरीर तारी बंदा थे गामतों रहा थो ज आसा नंद पे ऊथे गामनाँ arseर ़ह ज तो तो अटेंदर जनम लेगी क्योंगे तूसी ठाक गए हो प्रमारते राते जन्दा बंदा ठाक भी जन्दा था ठाक हार होट जन्दा कही वरी जमें टड्रियां वड़ा कहीं ता इन्ने साल मैं शनान करदा रहा जा आच भी बहुत लाना शनान करदा जी तो मिनू मिलेया कुछ नहीं यह डास उखा कम डग्टर नजी नियर बरिष्टरी करके जाजबाणना एक इन्ने वरे लगदे ने ते ब्रह्म गयनी आप परमेशर होने ही बढ़ जेंगा तू ब्रह्म गयाने डी शेती नहीं मेल जान दा खोरे किने जनमादी कुमाई होए एसे तरह हार होट गया स प्रें सीपल गंगा शिंग मापूर्श के इंदे तेरी सेवा निस्फल नि जान देण और सानू पांच मिंट थे आसा टे गोल बैठ वे खो कमाईदा परताब जेंदे पांच मिंट मेरे मगर मगर बोल वही गुरु वही गुरु वही गुरु सिर्फ पांजमिंट पंजमि गंगा संग चरना आते टह पे आते यारो कतार होया यो ब्यान नहीं कर सक्या के मिनू के सवस्थाज पुछा आता पर कहने लगा हां संत जी जो कुछ तुसी दस्या जो कुछ मैं कथा सुनाया यह सारा कुछ है और फिर सारी जिन्दगी जदों तक प्रिंसिपल गंगा संग ज कि दिया पढ़के लोकानों सुना के रजाया जा सगदा खुश कीता जा सगदा तन दौल तैश्वर जिते सतकार मिल सगदा पर यह वस्था कमाई नाड़ी प्रापत हुं दी आप कमाई करनी पवेगी विश्वाश रखके जिदा मन पतीज जे बजन सुनके ते कमाउन लग अने बुजया है हुगया पुला चुका साद गुरु महराज रखसा के रख्ति हम्या करनागे वास्थ समदा भकषनी जी फर्स य फिर गुरुत संगत सिरते मिर पराइँठें उर गतर आफ पोईज्वका का खालसा वाई गुरुजि की फते सब्सक्राइब सत्गुर्जी करपा करने नन दे रोगता चरदी कला इसे तरह से कौम दिया सवामादे वेच जो होर उदमत शाह देनाल बल देनाल सिवा करनदा बल बखशन गुरु प्यारे ओ एक दो सूचना माहन एक ते जमें आप समुची साथ संगतनों पता है के ओन वड़ा जो एकी फर्वरी है एकी फर्वरी नो साका ननकाना साहब चेड़ा सौ साला ओ आ रहा है और गुरु नान का नाम लेवा से एक संगता जित्थे जित्थे वी वर्ल्ड बेटियां हन वो ए पर्व जो है बड़े पदरते मना रहे हन और आपने गुरु का रविखे भी एस पर थाए उन्नी भी और एकी नो जो उन्नी तरीक नो शिरी खांड पाठ गुर्द्वरा से सहब बिखे पराराम होन के जना दे पो एकी तरीक नो एकी फर्वरी नो पाई जानगे और सारा दिन उस पाई लाशमन सिंग जीता रो आल और समुचे ननकाना साब दे शिहिदानों जड़ा है ओ जाद कीता जाएगा जिमें दास ने पहले दस्या है के जो प्राने सिस्टम दे वेच जनू स्कूल केंदे है ओधी रिकॉर्डिंग जड़ी है पाई सब पाई हर्पी सिंग संदू दे पास बड़े महापुर्खा दी सांतो बाबा गरवचन सिंग जी जो दमदमी टकसाल दे बार में मुखी हुए हैं उना दी किती होई लाइव कथा जड़ी है ओ तक्सरी पतना साहिब ते होर भी थामा थामा ते ओ पाई साब जी दे पास बहत अमुला जड़ा खियाना है उपया है उन्हों कनवाइट करके गुरू करदा जो पेज है फेस्बुक पेज दे जड़ा ओ पाया जा रहे होडी होडी करके जड़ा फगण महिने दी संगरांदा जड़ा जड़ा बेस्तार दे नाल जड़ा टीका किता होया कथा दे वज ओ कौट जड़ा जड़ा है उसोन सकते हो अका येश इर कर सकते हो क्योंकि ए जो कथा है ए शेय देड़ेदेविच महापुर्खाबलों जड़िया अनपवी गल्दावंजमें पाईसाब जी ने बृत बस्तार देनाल दस्या है क्योंकि आज जड़ा किन्तू परंतू है तो ब प्रजंदा आदे उना प्यारें आदे जड़े कोतक है पाईसाओ जी सना रहे संदेल नी कर रहे हैं कि एस माथती करन एजीवन है जीवन दी चलक है अजी ते वह बेस्टा दे कीडें हैं अजी खेंखेंगे पुलना हा रहे हैं ताहिए अजी आखेंगे रोज सत्गुर्जी सत्गुर्जी ने क्या पाहिए अर्दास बेंती करेया करो के असी पुलना हा रहे हैं दाता तूं बख्षन हा रहे हैं बख्षित लगना नू जेत्या समंधुसागर नीर परयाते ते उगन हमारे दया करोकुष मेर अपावो डूब दे पत्थर तारे दे महाभा कांसार सत् जनिया विसाद संक्तान ना